सबसे पहले जानते हैं कि वंदनवार होता क्या है और वंदनवार का महत्व क्या है। देखिए, वंदनवार जो है वो कुछ विशेष पत्तों की, जो पेड़ के पत्ते होते हैं या कुछ चीजों से बनी हुई एक झालर होती है। रस्सी के बीच में अलग-अलग पत्ते लगे होते हैं या अलग-अलग चीजें लगी होती हैं, एक झालर की तरह होती है ये चीज, इसको वंदनवार कहते हैं। आमतौर पर इसको घर के मुख्य द्वार पर लटकाया जाता है। घर के मेन डोर पर लोग वंदनवार लगाते हैं और इसको बड़ा शुभ मानते हैं। पर्व के मौके पर, किसी त्योहार के मौके पर या मांगलिक कार्य में इसको लगाना जरूरी होता है। किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत करने के पहले, कोई भी मंगल कार्य करने के पहले आप अपने घर के मुख्य द्वार पर वंदनवार लगा सकते हैं। इसको मुख्य द्वार पर लगाने से ये माना जाता है कि घर में कोई निगेटिव एनर्जी प्रवेश नहीं करेगी। जब आप घर के मुख्य द्वार पर वंदनवार लगाते हैं तो ये मानकर चलते हैं कि दरवाजे से आपके घर में कोई भी निगेटिव एनर्जी, कोई भी नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करेगी और वंदनवार की वजह से जो निगेटिव एनर्जी है वो दरवाजे पर ही रुक जाएगी। एक बात तो ये मानते हैं और दूसरी बात ये मानते हैं कि वंदनवार लगाने से घर में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहेगी। शादी विवाह का मौका हो, कोई कथा हो, कोई घर में पूजा हो, कोई घर में अनुष्ठान हो, आयोजन हो, दीपावली हो, होली हो, नववर्ष हो, हम अपने मुख्य द्वार पर वंदनवार लगाते हैं ताकि हमारे घर में शुभता बनी रहे, हमारे घर में सुख, शांति और समृद्धि लगातार बनी रहे। इसके लिए अपने घर के मेन डोर पर आमतौर पर हम सब वंदनवार लगाते हैं। अब वंदनवार बनता कैसे है, तरीका क्या होता है? देखिए, आम तौर पे जो वंदनवार बनता है, सबसे ज्यादा जो वंदनवार इस्तेमाल होता है वो बनता है आम के पत्तों का या अशोक के पत्तों का। आम के पत्तों का या अशोक के पत्तों का वंदनवार आम तौर पर बनाया जाता है, आम तौर पर बनता है। पत्ते ले लेते हैं, 9 पत्ते, 13 पत्ते, 11 पत्ते ले करके इसको पीले सूत से, पीले रंग के सूत होता है उससे, या सूत की रस्सी में एक सीध में बांध देते हैं।
कुछ लोग कौड़ियों या नारियल के रेशों का वंदनवार भी बनाते हैं, यानी आम के और अशोक के पत्तों के अलावा कुछ लोग सूत की रस्सी में कौड़ियां लटका देते हैं या नारियल के रेशे बांध देते हैं, इसका भी वंदनवार बनाते हैं। और बन जाने के बाद क्या किया जाता है कि इसको घर के मेन डोर पर लटका दिया जाता है। किसी शुभ समय में, आमतौर पे सुबह सुबह स्नान करने के बाद घर के मेन डोर पर वंदनवार लगाना, वंदनवार लटकाना बड़ा अच्छा होता है। इसको घर के मुख्य द्वार पर इस तरह से लटकाते हैं कि आते जाते समय ये सर को स्पर्श करता रहे, हल्का सा नीचे होता है, ताकि जब घर में घुसे तो सर पे लगे, जब घर से निकले तो भी सर पे लगे, ताकि एक तरह से जो शुभता है वो आपके शरीर में, आपके जीवन में बनी रहे। अगर किसी शुभ कार्य के समय इसको बांधते हैं आप, जैसे मान लिया आपके घर में कोई शादी है, कोई इंगेजमेंट है, कोई कथा है, कोई अनुष्ठान है, किसी शुभ कार्य के मौके पर अगर इसको बांधते हैं तो ये बंधा रहता है अगले मंगल कार्य के हो जाने तक। यानी मान लिया शादी में बंधा है और अगला मंगल कार्य है विवाह का, या अगला मंगल कार्य किसी संतान की उत्पत्ति का है, तो तब तक ये बंधा रहेगा, तब तक इसको हटाएंगे नहीं। अगर आप मेन डोर पे हमेशा वंदनवार बांधे रखते हैं, वंदनवार लगाए रखते हैं, तो इसको हर महीने में बदल देना चाहिए। हर महीने में इसको बदल देना ही ठीक रहता है। यानी अगर आप रेगुलरली अपने घर के मेन डोर पे वंदनवार लगाते हैं तो आप कोशिश करिए कि इसको पंद्रह दिन में, एक महीने में बदल करके पुराना वंदनवार फेंक दीजिए और नया वंदनवार लटका दीजिए मेन डोर पे, बहुत अच्छा रहेगा।